सब लोग पढ़ते हैं इतिहास लेकिन आप इतिहास पढ़ेंगे नहीं आप इतिहास बनाएंगे आने वाली पीडियां इतिहास पढ़ेंगे ये बड़ा सोभाग्य है ये योग संधी का काल है ये भागवत मुर्त का काल है 2013 भी बहुत महत्व पून मैंने कहा था पहले सब मेरी उस समय हसी उड़ाते थे मैं हमेशन जोतिस के ये जो तथा कतित जोतिस, वैदिक जोतिस को मैं मानता हूँ जोतिस के नाम पर कोई शनी चढ़ा रहा है, कोई केतू, कोई राहू ग्रह नक्षत्र चढ़ा रहे हैं, भूत प्रित चढ़ा रहे हैं, उतार रहे हैं, ये सब धंदा है मेरे उपर क्या चढ़ावा मुझे पता है कि जोतिस, अब मेरे शिर्पर टोपी रखे हैं, मुझे पता है न अब मेरे उपर एक विचार एक संकल्प चढ़ा हुआ है वो भूत परित वाला नहीं कि हमें देश को बचाना है बनाना है मैं बात कर रहा था आपसे मैंने पहले कहा था 2013 में इन पापियों की तेरी भी हो जाएगी और जोहदार तो जैसे ने भारत के अधार शिला रखी जाएगी अब वो प्रत्यक्ष हो चुका है चार विधान सभाम अब लोग सभामें तैयारी धर्म युद्ध दो हजार चोदह और इसमें आप लोगों को काम करना है पहले भी बहुत काम किया अपनी भारती संस्कृती का मूल है वीद सब मेरे साथ बोलेंगे वेदो खिला धर्म मूलम यतो अभ्युदाया निस्रय साहा सिध्धीह साधर्माहा यतो धर्मस ततो जयाहा सत्तिमेवा जयाते यह सब उद्गोष अपने रिष्यों का है सनातन है यह आज हमारे एक बात अच्छे वैदिक विद्वान है कृष्ण भट्टाजी उन्हें एक सम्मेलन रखा धर्म जागरिती ट्रस्ट की और से आर्षधारा तो मैं बोल रहा था अज सब जगे मिलावट हो गई है एडल्टेशन इस दा बिग्गेस्ट प्रॉब्लम इन भारत एडल्टेशन किसमे मिल्क में एडल्टेशन किसमे घी में एडल्टेशन किसमे आईल में एडल्टेशन किसमे केसर में केसर, सिलाजी अडल्टेशन सब जगे हो गया है फेमिली में भी कुछ जगे तो वर्ण शंकर पैदा हो रहे है बड़ा विचित रहे मैं जातपात की बात नहीं कर रहा हूँ मैं संस्कारों की बात कर रहा हूँ अडल्टेशन और में तो हुआ एक आदमी एक दिन जहर खरीद के लाया ओ मरा नहीं जहर खा गया सलफास की गोली खा गया पूरा डबा खा गया बस फिर डोक्टर ने के पांस उसको लेके गए और डोक्टर ने इसा गोली निकाला थोड़ा सा पता लगा थोड़ा सा एक बार ऐसे बेहोसा हुआ मरा नहीं फिर दोड़ने लग गया उसका सारा गोली चेक किया पता लगा गोली जहर नकली था जहर भी नकली आजकल तो बाबा भी बहुत से नकली नकली बाबा नकली पॉलिटीशन नकली बिजनेसमेन सब नकली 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 तो सास्त्र में भी मिलावट हो गया सब जगे मिलावट लेकिन आज तक सृष्टी के आधिकाल में वेद ज्यान पवित्रात्माओं के रदे में उत्पन हुआ इसमें दो तरह की मान्यताइं है एक मान्यता निर्विवादित रूप से सब मानते हैं कि वेद अपुर्शे हैं लेकिन दूसरी मान्यता में कुछ कहते हैं कि अगनिवायु आधित अंगिर इंचार रिश्यों की एक और दूसरी मान्यता है कि कालखण्ड के अनुसर ये इश्वर ये संदेश अलग-अलग रिश्यों के आत्मा में प्रकट हुआ ये इसमें भेद हो सकता है लेकिन हुआ रिश्यों के आत्मा में ये भी निर्विवाधित है रिश्यों के आत्मा में जिस वेदों के ग्यान का प्रकाश हुआ वो अपुरुशिय ज्यान स्रिष्टी के आधिकाल से एक अर्बचानवे करोड़ आठ लाक तेरफ़ार 114 वर्षों से 200 करोड़ वर्षों से वो वेदों का ज्यान यदि आज तक बिना मिलावट के सुरक्षित है तो उसमें आधुनिक भारत में हम देखते हैं तो इसमें करनाटक और खास करके दक्षन भारत की बहुत बड़ी भूमेगा